जय हिंद दोस्तों, आज बहुत ही ज्यादा गौरवान्वित करने वाला दिन है। जानते हो क्यों? क्योंकि आज के दिन अंग्रेजी शासन के विरुद्ध संग्राम शुरू करने वाली देशभक्त सैनिक mangal pandey जी की जयंती पर सब भारतवासियों की तरफ से उन्हें सत सत सलाम। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महानायक शहीद mangal pandey ने देश के सर्वप्रथम स्वतंत्रता संग्राम की अलख जगाई थी। उनका जन्म 19 जुलाई 1827 को उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के दुबवा गांव में हुआ था। अठारह सौ उनपचास में वे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की 34वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री बैरकपुर छावनी में एक पैदल सिपाही के रूप में भर्ती हो गए, परंतु समय के साथ उनमें कंपनी की स्वार्थी नीतियों के कारण अंग्रेजी हुकूमत के प्रति नफरत भरने लगी। इसी बीच बंगाल यूनिट में एनफील्ड पी फिफ्टी थ्री राइफल में नई कारतूसों का इस्तेमाल शुरू हुआ, जिन्हें बंदूक में लोड करने से पहले मुंह से खोलना होता था। अफवाह फैली और ये फैक्ट भी था कि कारतूस बनाने में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग हो रहा है। इसमें हिंदू मुसलमान दोनों ही सैनिकों में आक्रोश भर गया। 9 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को जब ये कारतूस बांटे गए तो मंगल ने लेने से मना कर दिया। अंग्रेजी अफसर गुस्से में आ गए और उन्होंने हथियार और वर्दी छीन लेने का आदेश दिया। ऐसा ही हुआ, mangal pandey जी का हथियार और बंदूक छीन लिया गया। परंतु जब ऐसा किया जा रहा था तो उन्होंने अंग्रेजी मेजर ह्यूसन और लेफ्टिनेंट बॉक पर आक्रमण कर दिया, उन्हें मौत के घाट उतार दिया। और 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का बिगुल बजा दिया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। दोस्तों, अंग्रेजों ने हमारी पीढ़ियों को कितना सताया वो तो हम सब जानते हैं। उन अत्याचारों को हम भुलाया, भुला नहीं पाएंगे। ऐसा ही हुआ और 6 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी की सजा सुनाई गई। उन्हें 18 अप्रैल को फांसी होनी थी, परंतु उनकी बढ़ती हुई लोकप्रियता के डर से 10 दिन पूर्व ही यानी 8 अप्रैल को ही उन्हें फांसी दे दी गई। इसके बाद 10 मई को मेरठ सैनिक छावनी में बगावत हुई और देखते ही देखते यह चिंगारी पूरे उत्तर भारत में आग बनकर फैल गई। mangal pandey द्वारा शुरू की गई यह चिंगारी आजादी की लड़ाई का मूल बीज साबित हुई, जो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। दोस्तों, हमारे पूर्वजों द्वारा, हमारे बहादुर सैनिकों द्वारा बहाए गए खून को हमें भूलना नहीं चाहिए और हमको याद रखना चाहिए उनके द्वारा दी हुई आज़ादी का हमें नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। राष्ट्रभक्ति हर में हमें जगानी होगी और मैं ऐसा नहीं मानता हूँ, अगर सच्चे दिल से दिल की आवाज़ दिलों तक पहुंचाई जाए तो हर बंदा राष्ट्रभक्त हो सकता है। और अगर हम राष्ट्रभक्ति जता नहीं पाए, कर नहीं पाए, तो मुझे लगता है हम ये आज़ादी, हमें ये आज़ादी जो बड़ी मुश्किलों से मिली है भूलना पड़ेगा। लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे। हर जाति, हर धर्म को उठ उठ कर आना होगा और इस देश को बचाना होगा। हर को राष्ट्रभक्त होना होगा। मैं चाहूँगा कि हम सब लोग राष्ट्रभक्त बन जाएं और इस देश को एक विश्वगुरु बनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।